uttar pradesh के mainpuri के vankhandeswar dham kharpari में गुरुजी पंडित pradeep mishra ji द्वारा तप शिव महापुराण कथा के 22 जुलाई मतलब पहले दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। यह कथा 22 से 28 जुलाई 2023 तक चलने वाली है, जिसका आनंद आप आस्था और youtube के द्वारा दोपहर के 2 बजे से लेकर 5 बजे तक प्राप्त कर पाएंगे। सावन का अधिकमास चल रहा है, ऐसे में सभी गुरुजी पंडित pradeep mishra ji का बताया गन्ने का रस वाला महाधन प्राप्ति उपाय करना चाहते हैं और जिन्होंने यह उपाय आज नहीं कर पाया है तो उन्हें निराश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी तो सिर्फ शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि ही निकली है और कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि आने वाली है, जिसमें आप यह उपाय कर सकते हैं। कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि को आपको यह उपाय करने का अंतिम मौका है। इसके बाद यह मौका आपको 2 वर्षों के बाद मिलने वाला है। अब इस अधिकमास की कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि कब है, कितनी तारीख को है, कितने बजे से शुरू हो रही है और कितने बजे पूर्ण हो जाएगी और आप यह उपाय कितने बजे कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंत में मिलने वाली है। क्योंकि इसके बाद आपको यह उपाय 2 वर्षों के बाद करने को मिलेगा, तो आप यह उपाय ज़रूर करें और कैसे करना है वह भी हम आपको इसी वीडियो के अंत में बताने वाले हैं। अब यह मौका आपको अगस्त में मिलने वाला है, यह मौका आप बिल्कुल न छोड़ें। कल 23 जुलाई को भी पंचमी तिथि है। कई लोग कहेंगे कि क्या हम यह उपाय कल कर सकते हैं, तो रविवार होने की दशा में कल आप यह उपाय नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रविवार के दिन अगर आपने यह उपाय कर लिया तो कुछ प्राप्त करने की जगह आपको कुछ दोष भी लग सकते हैं। उसकी बात हम इस वीडियो में नहीं कर पाएंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। पर रविवार के दिन आप यह उपाय बिल्कुल ना करें, क्योंकि तुलसी जी को रविवार के दिन कुछ भी चीज़ अर्पित नहीं की जा सकती, जल भी अर्पित नहीं किया जा सकता। aaj ki katha में गुरुजी ने 9 उपाय पत्र और उपयोगी जानकारी दी है। सभी की जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दे देंगे। अगर आपने aaj ki katha नहीं सुन पाई है तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको इस छोटे से वीडियो से प्राप्त होने वाला है। पिछले वीडियो में हमने आपसे एक प्रश्न किया था कि लकुलेश महादेव shivling कहाँ पर स्थित है, तो इसका सही उत्तर है उज्जैन में। और आज के वीडियो का प्रश्न इस प्रकार है जो आपकी स्क्रीन में भी दिख रहा है, माता सती को जन्म किसने दिया था? आपके ऑप्शन इस प्रकार हैं, ए मैना जी ने, बी प्रसूति जी ने। आप इस प्रश्न का उत्तर अभी हमें कमेंट के जरिए भेज सकते हैं, हम इस प्रश्न का उत्तर आपको कल के वीडियो में ज़रूर बता देंगे। अब बढ़ते हैं aaj ki katha की पहली जानकारी की ओर। कथा शुरू होते ही गुरुजी ने कहा, आपने महादेव को देखा या ना देखा, आप महादेव के द्वार के सामने से ही अगर निकल जाते हैं, इतने में भी आपको महादेव की कृपा प्राप्त होती है। और भूलवश भी महादेव के मंदिर के सामने से निकलते समय आपका महादेव के मंदिर के ऊपर के शिखर पे नज़र पड़ जाती है, महादेव के मंदिर के द्वार पे नज़र पड़ जाती है, तो इतना मात्र से भी आपको महादेव की विशेष कृपा प्राप्त होना शुरू हो जाती है। शिव महापुराण क्या देती है? गुरुजी ने कहा, सुहागन को, पुरुषों को, स्त्रियों को, बच्चों को, साधुओं को, संतों को, अलग अलग लोगों को शिव महापुराण कथा उनकी इच्छानुसार फल प्रदान कर देती है। और जो भी श्रद्धा से एक बार शिव महापुराण कथा का श्रवण कर लेता है, महादेव उसे 3 माह के अंदर क्या प्रदान करते हैं, इसे बोलने की ज़रूरत नहीं है। बढ़ते हैं aaj ki katha की दूसरी जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, कोई कहता है कि शिव महापुराण की कथा को पहले दिन सुनना चाहिए कि दूसरे दिन सुनना चाहिए कि तीसरे दिन या फिर चौथे या फिर पांचवें या फिर छठवें या फिर अंतिम दिन की ही कथा सुनना चाहिए। तो इस पर गुरुजी ने कहा, 7 दिन की शिव महापुराण कथा है, 7 कोस का यह पर्वत है। 7 दिन में से एक दिन आपने जन्म लिया है और 7 दिन में से एक दिन में आपकी मृत्यु भी होने वाली है। शिव महापुराण की कथा तो यह कहती है, अगर आपने एक क्षण की भी शिव महापुराण कथा सुन ली है तो आपने अपने जीवन को सार्थक बना लिया है। तो इसके बाद गुरुजी ने कहा, आप शिव महापुराण कथा को अगर एक दिन भी क्या एक क्षण भी आपको मौका मिलता है शिव की भक्ति प्राप्त करने का, तो आपको इसे छोड़ना नहीं है। शिव का भजन करने का मौका मिल रहा है तो आपको इसे ज़रूर करना शुरू कर देना है। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, अगर मैनापुरी वाले लोग साथ देंगे तो मन कर रहा है यह कथा ज़बरदस्त की जाए। हम एक बात कहना चाहेंगे, अगर आप लोग साथ देते हैं। इसके बाद गुरुजी ने कहा, 2 लोग बहुत ही जल्दी गायब हो जाते हैं, वोट लेके नेता और चैन लेके चोर। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। गुरुजी ने बताया, एक छोटी सी बच्ची है जो 7-7 दिन के व्रत कर रही थी, कई दिन पहले भी कर रही थी और अभी भी वह व्रत है। वह व्रत इसलिए रख रही थी कि मैनपुरी में कथा हो जाए। अभी व्रत कर रही है और गुरुजी ने उस बालिका को, उस छोटी सी बच्ची को व्यासपीठ में बुलाकर उसका अभिवादन किया। और वह छोटी सी बालिका जब व्यासपीठ में आई तो उसके आंख में आंसू आने लगे। वह इतनी ज़्यादा उत्साहित थी, शिव के प्रति उसकी इतनी भक्ति थी कि उसकी आंखों से आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। मैं उसको देखकर मेरी आंखों से भी आंसू आने लगे थे। मैं भी उस बालिका को देख के बहुत भावुक हो गया था। क्या आप भी भावुक हो गए थे उस छोटी सी बालिका के आंसू को देखकर? अगर आप भी भावुक हुए थे तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, जब व्यक्ति के पास धन संपदा बढ़ने लगती है तो व्यक्ति के पास धन दौलत आने लगती है तो उसके 3 प्रकार के दोस्त बन जाते हैं। पहला वह होता है जो थाली मतलब होटल में उसे रोज़ खाना खाने को कहता है। दूसरा ताली, जो व्यर्थ में उसकी प्रशंसा ही करता रहता है। तीसरा प्याली, वह दोस्त जो उसे मदिरा और नशे में आदत में डुबाने का प्रयास करता है। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। श्वेता गौर जी अलीगढ़ से पत्र लेकर आई, जिसमें उन्होंने लिखा, मेरी शादी के 10 वर्ष हो गए थे पर संतान का सुख नहीं था। सारे डॉक्टर की रिपोर्ट मैं पत्र के साथ भेज रही हूँ, जिसमें डॉक्टर ने कह दिया था कि आपको इस जीवन में संतान सुख नहीं हो सकता। तब किसी के कहने पर मैंने आपकी शिव महापुराण कथा सुनना शुरू किया और टीवी के सामने ही बैठकर आसन लगाकर 7 दिन की कथा सुनी। और 7वें दिन ही गुरुजी आपके बताए अनुसार मैंने भोलेनाथ से निवेदन कर लिया कि सब बोल रहे हैं संतान का सुख नहीं है, आप कृपा करो भोलेनाथ, अब आप ही कुछ कर सकते हो। इसके बाद आपके बताए अनुसार सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय किया। उपाय करने के 5 से 6 महीने बाद मेरा गर्भ ठहर गया। पर इसके बाद गुरुजी 5वें महीने में गर्भ धारण करने के बाद अल्ट्रासाउंड किया गया तो डॉक्टर ने देख के बताया कि बच्चे का रीढ़ की हड्डी नहीं है, जिसके कारण यह बच्चा कुछ ही दिन जीवित रह पाएगा, इसलिए इस बच्चे को हटा दीजिए, निकलवा दीजिए। तो इस पर गुरुजी मैंने मना कर दिया और मैं रोज़ शिव के मंदिर जाना शुरू कर दिया। सब मना करते थे कि गर्भवती नारी को शिव पर जल नहीं चढ़ाना चाहिए, पर आप कथा पर कहते हैं कि गर्भवती नारी shivling पर जल चढ़ा सकती है, तो मैंने जल चढ़ाना शुरू किया। शिव पर चढ़े हुए जल का आचमन कर लेती, बेलपत्र का भी आचमन कर लेती। हमने सीहोर जाकर रुद्राक्ष ले आया और उस रुद्राक्ष का जल हमने shivling पर चढ़ाकर वह जल भी आचमन करना शुरू किया।
बाबा की कृपा से स्वस्थ बच्चे ने जन्म लिया है और उसकी पूरी रिपोर्ट नॉर्मल आई है। उसी का आभार व्यक्त करने में कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। प्रणव मिश्रा जी बरेली उत्तर प्रदेश से पत्र लेकर आए, जिसमें उन्होंने लिखा, मेरी उम्र मात्र 13 वर्ष की है। मेरे कान के पर्दे फट गए थे, मुझे सुनाई भी नहीं देता था। डॉक्टर ने कह दिया था कि ऑपरेशन होगा, पर आपका ऑपरेशन 18 वर्ष की आयु में होगा, तब तक आपको सुनाई नहीं देगा। पर मैंने shivling पर रोज़ जल चढ़ाना शुरू किया। shivling पर चढ़े हुए जल को औषधि रूप में प्राप्त करके उसका आचमन कर लेता और शिव को गले लगाकर घर आ जाता। बाबा की कृपा से मुझे सुनाई देने लगा है, मैं पूरी तरीके से ठीक हो गया हूँ। उसी का आभार व्यक्त करने में कथा पंडाल में आया हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, जो नारी एक लोटा जल लेकर shivling पर जाकर वह जल अर्पित कर देती है तो वह नारी 7 पीढ़ी नहीं बल्कि 71 पीढ़ी अपने मायके की और 71 पीढ़ी अपने ससुराल की तार देती है। बहुत बल है shivling पर एक लोटा जल चढ़ाने का। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं और अंतिम विशेष जानकारी की ओर। यह जानकारी बहुत विशेष है, इसलिए आप ध्यान से सुने, क्योंकि यह मौका आपको अंतिम बार मिलने वाला है। गुरुजी का महाधन प्राप्ति वाला उपाय, जो कि सिर्फ और सिर्फ अधिक मास की पंचमी तिथि को किया जाता है और उसे आज लाखों लोगों ने अपने घर से ही तुलसी के क्यारे में करके किया है। क्योंकि यह उपाय रविवार के दिन नहीं किया जा सकता, इसलिए अधिक मास की पंचमी तिथि 22 जुलाई को सुबह मतलब शनिवार के दिन सुबह 9:26 से शुरू हो गई थी, जो कि 23 जुलाई मतलब कल लगभग सुबह 10 बजे तक रहने वाली है। इसलिए सभी ने यह उपाय शनिवार के दिन मतलब आज ही कर लिया है। पर अब शाम हो गई है तो अब आप यह उपाय नहीं कर सकते। गन्ने के रस वाला उपाय है जिसे आपको तुलसी के क्यारे में अपना नाम और गोत्र बोलते हुए अर्पित करना रहता है। पर आप निराश ना होएं, क्योंकि अभी मौका आपको एक और मिलने वाला है, क्योंकि अभी तो अधिक मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि निकली है और अभी आपके पास एक और मौका कृष्ण पक्ष में है। कृष्ण पक्ष की अधिक मास की पंचमी तिथि आने वाली है। अब मैं आपको बता दूं, अधिक मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि की शुरुआत 5 अगस्त को सुबह 6:40 से हो जाएगी, जो कि अगले दिन मतलब 6 अगस्त को सुबह 7:10 तक रहने वाली है। अब 6 अगस्त को फिर से रविवार आ रहा है, तो आप यह उपाय फिर से रविवार के दिन तो नहीं कर सकते हैं, पर यह उपाय आप वापस शनिवार के दिन कर सकते हैं। क्योंकि यह उपाय आप शनिवार के दिन इसलिए कर सकते हैं क्योंकि जो पंचमी तिथि है उसकी शुरुआत सुबह 7 बजे हो जाएगी, तो आप 7 बजे के बाद यह उपाय कर सकते हैं। और यह उपाय आप 5 अगस्त को सुबह 7 बजे से लेकर शाम के 5 बजे के बीच में कर लें तो काफ़ी अच्छी बात रहेगी। गुरुजी ने कहा, इस उपाय को करने से आपको धनवान होने से कोई नहीं रोक सकता है। 3 वर्षों के अंदर आपको एक बार मौका मिलता है जीवन में बदलाव लाने का, तो आप यह उपाय विशेष है इसलिए ज़रूर करें। उपाय सरल और आसान है। आपको गन्ने का रस को लेना है और अपनी अंजनी में लेते हुए इसे तुलसी के क्यारे में अपना नाम और गोत्र बोलते हुए छोड़ना है। अंजनी से मतलब है आपके हाथ की जो हथेली होती है उसमें रखना है और इसके बाद 7 बार में छोड़ना है, मतलब 7 बार अपना नाम लेना है, 7 बार अपना गोत्र बोलना है और 7 बार में छोड़ना है।
बस इतना ही करना है। और यह उपाय इसलिए विशेष है क्योंकि अधिक मास हर 2 वर्षों के बाद आता है, मतलब यह उपाय आपको हर तीसरे वर्ष करने को मिलता है। तो आप दिन नोट करके रख लें, 5 अगस्त को सुबह 7 बजे के बाद आप यह उपाय कर सकते हैं। अगर आपको गन्ने का रस नहीं मिल पाता है तो आप उसकी जगह गुड़ को पानी में घोल कर भी गुड़ का उपयोग कर सकते हैं गन्ने के रस के विकल्प के रूप में। इसकी जानकारी स्वयं गुरुजी पंडित pradeep mishra ji ने अपनी शिव महापुराण कथाओं के जरिए ही दी है। इस वीडियो में बताए गए उपायों से संबंधित अगर अभी भी आपके मन में कोई प्रश्न हो तो वे प्रश्न आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। aaj ki katha से अगर आपको आनंद की प्राप्ति हुई है तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव टाइप करना ना भूलें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।